हलो दोस्तों आप दख रहे हैं आपका अपना साइंटेक विजन यूटिव हिंदी चैनल मैं हूँ संजे स्वागत करता हूं आप सभी का दोस्तों आज के इस वीडियो से हम लोग एक नया सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है डिजिटल सिक्यूरिटी सिस्टम इसके सब्सक्राइब करेंगे जिसके माध्यम से हम लोग सेक्यूर कर सकते हैं अपने बिजनेस अपने घर को उन सभी के बारे में इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे तो हम लोग स्टार्ट करनेवाले हैं सिसीटीवी कैमरा से तो आज कि निट में अगर देखा जाए तो जो अपने अपने नाम से लोग जो CCTV कामरेज वगर बनाते हैं और वो इंडिया के अंदर सेल कर रहे हैं लेकिन हम लोग कन्फ्यूज नहीं होंगे हम उन ब्रांड की बारे में बात करेंगे जो ब्रांड बहुत ही पुराना है और बहुत ही बहतर वर्क करता रहा है जैसे हम उस सिर्फ तीन ब्रांड के बारे में बात करेंगे जिसके अंदर पहला होगा CP प्लस जिसका नाम आप लोगों ने सुना होगा और उसके बार हम बात करेंगे दाहुआ और तीसरे नंबर पर आएगा Hik Vision तो CP प्लस जो होता है थोड़े सस्ते CCTV Cameras से स्टाट हो जाता है दाहुआ एक बहुत ही माना जाना ब्रांड रहा है CCTV Cameras में Hik Vision ये भी बहुत ही माना जाना ब्रांड है जो इंडिया के अंदर किसी भी मार्केट में अवलेबल हो सकता है आपको तो local market से भी आप buy कर सकते हैं इनमें से किसी भी brand के CCTV cameras, DVRs वगरा कुछ भी आप जो है एक local market से भी आप जो है buy कर सकते हैं और चाहें तो आप जो है online भी buy कर सकते हैं और जितने भी product के बारे में हम बात करेंगे उन सभी के link जो है मैं description में डाल दूँगा आप जा करके और details देख सकते हैं और buy करना चाहें तो आप buy भी कर सकते हैं तो इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे CP plus के CCTV cameras के बारे में कि कौन कौन से camera आज की rate में मौझूद है CP plus के अंदर और कौन सा हमें लेना चाहिए इन सभी के बारे में बात करेंगे नेक्स वीडियो हम लोग बात करेंगे DVRs के बारे में और उसके नेक्स वीडियो में हम लोग बात करेंगे accessories के बारे में कि हमें क्या-क्या चाहिए होता है जब हम cameras और DVR purchase कर लेते हैं तो उसके बाद और हमें accessories में क्या-क्या चाहिए ताकि हम बिल्कुल इसली हम उसको connect कर सके और इसली बिल्कुल लगा सके इसके दर मैं ये भी बताऊंगा कि इसके लिए कोई भी इंजीनिर्स की ज़रूरत नहीं है आप बिल्कुल जो है आप इसे बाय करके और बिल्कुल इसली एक वायर मैन के माध्यम से आप जो है इसकी वायरिंग करा सकते हैं और बिल्कुल easily connection कर सकते हैं इसके लिए कोई जरूरी नहीं है कि आप एक जो है professional से इसका deal करें और professional से इसको लगवाएं तो बहुत ही आसान होगा हम one by one करके सभी के सभी securities के बारे में बात करेंगे कि कैसे हम digitally अपने business को और अपने घर को secure कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों start करते हैं तो यहाँ पर जैसे हमाने बताया कि सबसे पहले हम CCTV cameras की बात करेंगे तो यहाँ पर यह जो camera है यह one mega pixel का day night camera है day night का मतलब यह है कि यह दिन में भी काम करेगा और बिल्कुल अंधेरे night में भी काम करेगा तो जितने भी day night camera होते हैं दिन में यानि कि जब उनको रोसनी मिल रही होती है दिन का मतलब यह है कि सिर्फ दिन में ही यह color नहीं दिखाई देगा रात में भी अगर light है तो बिल्कुल ये colorful काम करेगा और अगर बिल्कुल अंधेरा है तो black and white काम करता है क्योंकि जब IR इसका active होता है तो जो भी image बनाता है वो black and white के अंदर बनाता है तो अगर बिल्कुल अंधेरा है night में तो ये जो है इसका IR काम करता है और बिल्कुल actual आपको बिल्कुल एक बहतर बिल्कुल image दे पाता है बट वो होता है black and white के अंदर तो CP plus का ये सबसे सस्ता day night camera है actually day vision के बारे में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि आज की rate में जो night vision camera है वो खुद ही already इतने सस्ते हो गए हैं कि हम बिल्कुल उसको easily जो है लगा सकते हैं तो CP plus का ये सबसे सस्ता day night camera जो है ये है जो इस टाइप के जो camera होते हैं यानि कि छट के अंदर उस तरीके से जो है fit होते हैं उपर में उन्हें हम बोलते हैं dome camera तो dome IR camera है जिसके अंदर IR यानि कि infrared rays LED लगी हुई है जिनके माध्यम से ये night में work करेगा तो ये वन मेगा फिक्सल का camera है एक्टिन इसके अंदर मेगा फिक्सल बहुत जादे नहीं आएगा क्योंकि इसको 24 आउर work करना होता है और बहुत ही जादे क्लियल्टी की इसके ज़रूरत नहीं होती है तो कम से कम मेगा फिक्सल के अंदर ही अपना work हो पाता है किसी प्रकार की कोई प्रबलम आती नहीं है जो भी हमें विजुयल्टी चाहिए होती है वो बिल्कुल perfectly मिल पाता है तो इसके अंदर जो है ये जो कैमरा है यानि की डोम आई आर कैमरा ये वन मेगा फिक्सल के अंदर आपको मिलेगा डेनाइट कैमरा है लेंस 3.6 mm का और ये मैक्सिमम जो है 20 मीटर तक ये कभर कर पाता है और इसका प्राइस जो है मात्र 805 रुपे है तो एक्चुली मैंने 5-7 सल तक बिल्कुल लगातार सेकेरोटी सिस्टम में वर्किंग में रहा हूँ तो इसलिए इस सब के भी से में बहुत डीपनी नौलेज रखता हूँ तो आज के करीब 5-6 सल पहले में इस लाइन में था तो उस वक्त बहुत ही कोशली हुआ करता था आज की डिट में बहुत ही सस्ता हो गया है बिल्कुल इसलि जो है CCTV कैमरेज आप अपने इसलि घर में लगा सकते हैं और बिजनस वगेरे में कितनी भी छोटी बड़ी दुकान हो आप किसी में भी बिल्कुल इजरी लगा सकते हैं तो इसके अंदर हम completely बात करेंगे कि आप जो है बिल्कुल एक package लेना चाहते हैं DVR के साथ तो आपको कितना पड़ेगा इन सभी के बारे में हम लोग बात करेंगे तो इस वीडियो के अंदर हम लोग सिर्फ cameras के बारे में बात करेंगे तो इस camera का जो price है मात्र 805 रुपे है और इसके बाद हम बात करते हैं बिल्कुल same feature है यानि कि day night camera है, IR camera ये भी है, dome camera ही है range इसका भी 20 meter ही है बट इसका megapixel थोड़ा सा जादे है यानि कि 1.3 megapixel है और यह पड़ता है आपको 850 रुपे का तो यहाँ पर 45 रुपे का differences है तो जहाँ पर अगर हम देखें megapixel का तो megapixel थोड़ा सा हाई अगर होता है तो quality बहुत ही जादे improve होकर कि आपको मिलेगी बट price में कोई बहुत जादे का अंतर नहीं हो रहा है तो जहाँ तक मेरी राय होगी कि अगर आप CCTV कैमरा लगा रहे हैं तो budget के according थोड़ा सा megapixel जादे से जादे जो आप ले सकेंगे वो लिजिए वो आपके लिए बहतर result आपको देगा तो जहाँ तक 1 megapixel की अगर हम बात करें तो 850 रुपे में मिल रहा है और 1.3 की बात करें तो यहाँ पर 850 रुपे का मिल रहा है तो यहाँ पर price जो है कोई issue नहीं रखता बट यह सब है इसके अंदर इसे भी मैं ले करके आया हूँ और यह आप select कर पाएंगे अपने हिसाब से कि कौन सा लेना बहतर होगा आपके budget के हिसाब से चुकि budget भी यहाँ पर माइन नहीं रखता क्योंकि budget का कोई बहुत ज्यादे differences यहाँ पर नहीं आ रहा है उसके बाद हम बात करते हैं टू मेगा फिक्सल के अंदर देनाइट कैमरा और इसके अंदर जो IR होता है वो थोड़ा से special होता है जिसके वज़े से quality और थोड़ी सी बहतर आ जाती है और इसके अंदर भी जो lens है वो 3.6 mm का ही है और इसका भी जो camera लगाना है आपको तो आप जो है 1.3 MP3 का भी ले सकते हैं लेकिर बजट का कोई यादे इस्व नहीं है तो आप जो है 2 MegafixEL का कम से कम ले सकते हैं और उसके बाद हम बात करते हैं 2.4 मेगा फिक्सल तो मैक्सिमम जो कमपनियां है अभी तक 2.4 मेगा फिक्सल तक ही जेनरल डेनाइट कैमरा बना रही है क्योंकि ये जो कैमरा बिल्कुल इसली मिल जाता है कमपनियों को तो ये 2.4 मेगा फिक्सल में dome की हम बात करें यानि कि dome camera की अगर हम बात करें तो इसके अंदर कम से कम आपको जो है 1.3 MP लेना चाहिए 1 MP ठीक नहीं है और थोड़ा सा अगर budget उठाते हैं तो 2 MP आपके लिए काफी best होगा और थोड़ा सा उपर जाते हैं तो 2.4 की तो बात ही अलग है बिल्कुल भी तो इस तरीके से जहां तक मैं suggest करूंगा कि यहां तक आते हैं तो 2 MP या फिर 2.4 MP में से आप कोई भी select करें तो ये तो रहा dome camera यानि कि ये indoor के लिए best होता है यानि कि छाय के लिए जहां पर बारीस वगरे का chances नहीं है जहां पर गीले वगरे होने का chances नहीं है तो वहां पर यानि घर के अंदर अंदर ये लग सकता है अब हम बात करते हैं outdoor की कि हम बाहर काउन सा लगा सकते हैं धूप वगरे से भी कोई problems ना हो या फिर बारीस वगरे के लिए कोई problem ना हो तो उसके लिए special camera आते हैं जिनका नाम होता है bullet camera तो bullet IR camera के अंदर ये जो है सबसे सस्ता camera CP plus का है जो 1 megapixel का camera है daylight camera है तो बहुत ही जादे विजवल्टी की ज़रूरत नहीं है यानि की जैसे ऐसी जगह पर जहां कार वगरा आप रखते हैं या फिर बढ़ी चीज़े रखते हैं और आपको उसके निगरानी करना है तो आप 1 megapixel के अंदर लगा सकते हैं और इसका lens भी 3.6 mm का है और इसके range भी 20 meter का ही है तो अगर बहुत बढ़ा इसू नहीं है बाहर आपको लगाना है quality का बहुत बढ़ा इसू नहीं है तो आप इसे ले सकते हैं इसका price जो है 890 रुपे है और उसके बाद हम बात करते 1.3 megapixel में day night camera बिलकुल सारा का सारा configuration बिलकुल वही है ये पड़ेगा आपको मातर 1200 रुपे यानिकी 1200 रुपे में तो कम से कम आपको ये तो लेना ही चाहिए 1.3 megapixel में अगर practically देखा जाए तो quality काफी improve कर जाती है और काफी बहतर मिलता है और उसके बाद हम बात करेंगे 2.4 megapixel में bullet के अंदर 2.4 megapixel में बहुत ही बहतर quality आ जाती है और सभी range के अंदर ये काफी बहतर काम करता है तो day night के अंदर 2.4 megapixel में 3.6 mm में और 20 meter के range में ये जो camera है बिरकुल full HD है काफी बहतर वर्क करेगा और इसका price 1480 रुपे है यादि कि 1500 रुपे round figure में अगर हम बात करें तो 1500 रुपे के अंदर मिलने वाला normal bullet camera यानि कि normal bullet IR camera ये बहुत ही best हो सकता है आप outdoor में लगा सकते हैं घर के बाहर लगा सकते हैं धूप में लगा सकते हैं बारिस में लगा सकते हैं किसी भी प्रिकार की problems इसके अंदर नहीं आती है तो इसका प्राइस जो है 1480 रुपे है कम से कम आपको जो है अगर बाहर लगाना है तो आपको ये लेना चाहिए अगर दूरी जादे कभर नहीं करना है तो लेकिन अगर दूरी थोड़ा जादे कभर करना है आपको थोड़ा दूर तक देखना चाहते हैं तो आपको थोड़ा दूर तक कभर करेगा, पस से लेकर के जादे दूर तक कभर करेगा, यानि कि इसके अंदर जो IR है, उसकी कैपसिटी 30 मीटर तक जो है कभर करने की है, नाइट में भी, यानि कि 30 मीटर तक बिल्कुल बहतरी बिजिविल्टी आपको जो है देगा, बड़ इसका प्राइस जो है थोड़ा सा जादे है, यानि कि 2120 रुपे, तो अगर आपको लगता है कि आप जहां पर भी बाहर CCTV कैमरा लगाने बाले हैं, और आपको दूरी थोड़ा जादे चाहिए, यानि कि जहां पर भी लगा रहे हैं, वहाँ से 30 मीटर की दूरी तक का आपका विजिविल्टी चाहिए, तो आपको ये मॉडल लेना होगा, और ये काफी बहतर जो है विजिविल्टी में आता है, काफी बहतर जो है आपको ये क्वालिटी दे सकता है, और उसके बाद अगर थोड़ा सा और है भी आपको चाहिए, तो मेगाफिक्सल बिल्कुल वही होगा, यानि कि 2.4 मेगाफिक्सल में ही मिलेगा, और इसके अंदर जो लेन्स होगा, वो 8 mm का होगा, और ये जो कभर करेगा, वो 50 मीटर तक कभर करेगा, और CCTV कैमरे के लिए 50 मीटर बहुत होता है, और इसका IR जो है बहुत ही पावरफूल है, इसके अंदर 60 IR लगे हुए हैं, जिसके वज़े से क्या होता है, नाइट मोड में, नाइट के अंदर, ये बहुत ही बहतर विजवल्टी जो है ले पाता है, और काफी बहतर तरीके से image को sense कर पाता है, और इसका जो प्राइस है, वो है 3500 यानि की 3500 रूपे में, ये आपको मिल सकता है, जो CP पलस का बहुत ही बहतर कैमरा होता है, अगर अगर आप देख रहे हैं इसको या फिर DBR से डायरेक्ट देख रहे हैं तो आप इसको जो है जूम वगर कर सकते हैं यानि कि इसके अंदर जो लेंस होता है वो टू-पॉइंट-8 से लेकर के 12 mm तक जो है आप इसको वैरी करके आप जो है देख सकते हैं विजुल्टी काफी कि ही होता है और इसके अंदर भी आई यार लगा हुआ है पचास मीटर तक रेंज को कभर करने की इसके अंदर पावर है तो यह जो है चुकिए वेरी फोकल है आप टू पॉइंट एट से बारा में एमेम तक जो है आप इसकी जो है लेंज को वैरी कर सकते हैं बट इसका प्राइ देख करके खुद मैं सौक्ट रह गया हूँ कि यह सारे के सारे जो हम कैमरे लगाया करते थे आज के पांच सल पहले वो 15,000, 12,000, 18,000, 20,000 के लगाया करते थे वो सारे कैमरे आज की रिट में कितने सस्ते हो गए हैं तो और भी एक से कैमरे के बारे में हम लोग बात करेंगे बट इस वीडियो के अंदर वो सारे कैमरे हैं जो एक नॉर्मल यूजर्स के लिए हैं यानि कि एक होम के लिए एक दुकान के लिए एक बाहर के लिए एक छोटी मोटी फैक्टरिस वगरे के लिए जो है ये जो है सारे के सारे कैमरे काम करेंगे और एक वीडियो में हम दूकान है या फिर आपका हाउस है. तो दोनों में ही अगर दो या तीन काइमरा, या दो ही काइमरा अगर आपको ऐसा लगता है कि घर के अंदर लगाने की ज़रुरत है, तो उसके लिए आपको लेना होगा बुलेट काइमरा. और बुलेट काइमरे के अंदर में बात या फिर 2.4 की तो बात ही अलग है बिल्कुल भी तो इस तरीके से जो है दोस्तों आप सेलेक्ट कर पाएंगे और नेक्स वीडियो में हम लोग बात करेंगे रिकोर्डिंग के लिए कि आप कौन सा DVR लेंगे और इसके अंदर आप और कितने कैमरे के लिए आपको कौन सा DVR ल नहीं है डोर लॉक्स वगेरा हो गए बिल्कुल आइटमेटिक लोग होगा ऐसे में से लोग होगा इन सब सारी चीजों के बारे में हम लोग बात करेंगे आगे चल करके फिंगर प्रिंट्स वगेरा हो गया या ने कि सेक्योरिटी सिस्टम से रिलेटेड जितने भी दोस्तों के साथ सेर करें तो दोस्तों इस वीडियो भी तक इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में डिवियार के साथ तब तके लिए थिंक्यू है वे नाइस टे बादा